हेलो बच्चों, I am Imran sir, welcome back to our YouTube channel sca family. बच्चों, आज का हमारा लेक्चर नंबर सेकेंड है और इस लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं व्हाट इज book keeping. तो चलिए शुरुआत करते हैं। बच्चों, लास्ट लेक्चर में हमने चैप्टर नंबर फर्स्ट की शुरुआत की थी। चैप्टर का नाम है introduction of book keeping and accountancy. ये चैप्टर का आज का हमारा सेकेंड लेक्चर है। इस लेक्चर में हमें पढ़ना है what is book keeping, right. तो बच्चों शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम समझ लेते हैं इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन या इसे हम कहेंगे नीड फॉर Accounting. Accounting की हमें ज़रूरत क्या है? तो बच्चों देखो इसमें हमें क्या दिया है। Whenever we start doing a business a number of transaction take place. अब जब भी हम कभी business स्टार्ट करेंगे तो इस business में बहुत सारे ट्रांजैक्शन होने वाले हैं। लास्ट लेक्चर में मैंने आपको ट्रांजैक्शन बताया है, अगर आपने नहीं देखा तो प्लीज़ जाकर देख लो, मतलब और भी अच्छे तरीके से समझ में आएगा। तो अब हमने अगर business स्टार्ट किया तो business में बहुत सारे ट्रांजैक्शन होंगे, right. For example, if we start a business of say a book store, मान लो हमने कौन सा business स्टार्ट किया है, एक बुक स्टोर का, जहाँ पर बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट टाइप के हमने वहाँ पर बुक्स रखे हैं। अब अगर हम बुक स्टोर स्टार्ट करते हैं बच्चों तो क्या होगा, हमें क्या-क्या करना होगा ये भी हमें समझना है, राइट। जैसे मान लो हमने बुक स्टोर स्टार्ट किया तो हमें क्या करना पड़ेगा, मे बी हमें बुक्स को खरीदी करना होगा किसी wholesaler एंड publisher, राइट। इन लोगों से हम क्या करने वाले हैं, बुक्स को खरीदी करने वाले हैं, परचेस करने वाले हैं। उसके बाद जो बुक्स हमने खरीदी किए उसे हमें क्या करना है, जो भी हमारे कस्टमर रहेंगे उन्हें हमें बेचना भी है, उसे सेलिंग करना है। मैं बहुत सारे यहाँ पर जो वर्ड है उसे हाईलाइट कर रहा हूँ, आपको वो जो Accounting के वर्ड से या book keeping के वर्ड से वो भी आपको याद रखना है बच्चों। जैसे यहाँ पर बाइंग, ये जो वर्ड है बाइंग, बाइंग का मीनिंग क्या होता है, हमने खरीदी किया है। उसी तरह से यहाँ पर सेलिंग, ये भी एक वर्ड है, सेलिंग का मतलब होता है बेचना, मतलब खरीदी करना और बेचना। तो हम क्या करेंगे, अगर हमने बुक स्टोर स्टार्ट किया है तो हम बुक्स को खरीदी करेंगे और उन्हें हमारे जो कस्टमर है, जो ग्राहक है, उनको हम बेचने वाले हैं, राइट। अब हमने ये काम करना स्टार्ट कर दिया, आपको ऐसा समझना है। तो फिर बच्चों क्या होगा, बहुत सारे आपके दिमाग में सवाल अब आने वाले हैं। क्या-क्या सवाल आएंगे, देखो अगर हम बुक स्टोर स्टार्ट करते हैं तो हमें बुक स्टोर स्टार्ट करने के लिए क्या-क्या ज़रूरत है या क्या-क्या करना होगा। तो सबसे पहले हमें एक अच्छा सा ऑफिस या मान लो एक शॉप जिसे हम रेंट पे लेने वाले हैं, राइट। हमारा जो business रहेगा उस business को हमें चलाने के लिए क्या एक शॉप तो लगेगा ना, जहाँ पर हम बुक्स रखेंगे और उसे वहाँ से सेल करेंगे। उसके बाद जो भी हमारे पब्लिशर है या होलसेलर है, जिन लोगों से हमने क्या किया है, बुक्स को खरीदी किया है बेचने के लिए, उन लोगों की भी डिटेल्स, कितने हमने बुक्स खरीदी की है, कितनों का हमने पेमेंट किया है और कितना हमें देना बाकी है, ये सारा जो डिटेल्स है या सारी इन्फॉर्मेशन है उसे भी हमें याद रखना पड़ेगा, राइट। उसके बाद अब हमने business स्टार्ट किया है तो business स्टार्ट करने के बाद बच्चों हमें जो बुक्स बेचना है, ये जो बुक्स बेचना है तो बुक्स हम डायरेक्टली नहीं बेच सकते। सबसे पहले जो भी हम business स्टार्ट कर रहे हैं उस business के हमें Advertising करना होगी, राइट। क्योंकि हमारे जो कस्टमर है उनको कैसे पता चलेगा क्या उनको जो बुक्स चाहिए वो हमारे पास है या नहीं है, उसके लिए हमें मार्केटिंग या Advertising भी करना होगी। और उसके बाद फिर हम स्टार्ट कर देंगे भाई जो हमारा मेन पर्पस है कि हमें क्या करना है, हमारे जो कस्टमर है, जो ग्राहक है, उनको जो बुक्स है उसे सेल करेंगे। तो ये कुछ स्टेप्स है, ये हमें फॉलो करना होगा, राइट। अब बच्चों इतना सारा काम है, अब ये सारा काम हमने स्टार्ट कर दिया। मान लो हमने क्या कर दिया, ये पूरा का पूरा काम कर दिया, हमने एक शॉप भी ले लिया, उसके बाद पब्लिशर कौन है, होलसेलर कौन है, उनसे हमने उनकी डिटेल्स भी हमने ले लिए, फिर उनसे बुक्स खरीदी किए, उसके बाद Advertising भी कर ली और उसके बाद हमने हमारा जो बुक्स है उसे सेल करना स्टार्ट कर दिया। मीन्स हमारा business चालू हो गया। उसके बाद क्या होगा सर? देखो बच्चों, now when the business starts functioning, मतलब जो हमारा business है अब वो स्टार्ट हो गया है, we will want to know how much profit we have earned from the business in a year. तो हमें अब ये तो पता करना है कि भाई आप साल भर हमने business चलाया है तो business हम जो कर रहे हैं इससे हमें प्रॉफिट हुआ है, प्रॉफिट समझता है आपको, राइट। इससे हमें प्रॉफिट हुआ है या लॉस हुआ है ये कैसे हम पता करेंगे? तो इसके लिए हमें कुछ ना कुछ तो करना होगा, right. It is practically impossible to just remember whatever happen in a whole year. क्या कह रहे हैं क्या पूरे साल भर में हमने जो भी एक्टिविटीज़ या जो भी ट्रांजैक्शन किए, हमने बुक्स परचेस किए, उसके बाद कस्टमर को हमने क्या किया, उसे सेल किया। अब ये साल भर में जितना भी हमने ये ट्रांजैक्शंस किए, आप ही मुझे बताओ कि ये पॉसिबल है? इसको हमें पूरा साल का जो रिकॉर्ड है इसे याद रखना ये पॉसिबल है बच्चों? नहीं, बहुत डिफिकल्ट है। फिर आप इसके लिए क्या ऑप्शन है? अब इसे हम एक एग्जाम्पल के थ्रू अच्छे से समझते हैं। मान लो हमने क्या किया, जो हमारे पब्लिशर है या जो हमारे होलसेलर है उनसे हमने क्या किया, गुड्स परचेस किया, जो हमारे बुक्स है उसे परचेस किया, और वो भी क्रेडिट पर। वो भी क्या, क्रेडिट पर। क्रेडिट पर आपको समझता है क्रेडिट क्या होता है, मतलब हमने बुक्स ले लिए लेकिन उनका पेमेंट करना अभी बाकी है। अब हमें ये कैसे पता चलेगा कि भाई हमने पूरे साल भर में कितने बार उनसे क्रेडिट में खरीदी किया, कितने हमें पेमेंट करना बाकी है, राइट। उसी तरह से बच्चों हमने क्या किया, on the other hand जो हमारे कस्टमर है, जो हमारे ग्राहक है, उनको भी हमने क्या किया, सोल्ड किया। कुछ बुक्स, सर्टन बुक्स हमने क्या किया, सोल्ड किया to our customer on credit. हमारे कस्टमर को भी हमने क्या किया, हमारे जो तरफ के बुक्स है उसे भी क्रेडिट पे सेल किया। तो कितना सेल किया, अभी हमारे कस्टमर से हमें कितना जो, अ, मनी है या कैश है आना बाकी है, ये कैसा समझेगा? तो उसके लिए हमें कुछ ना कुछ तो करना होगा, राइट। पूरा का पूरा रिकॉर्ड हम याद तो नहीं रख सकते, हर किसी का हिसाब किताब तो हम दिमाग के दिमाग में मेंटेन करके तो नहीं रख सकते। एक व्यक्ति का होगा तो हम पता कर सकते हैं, लेकिन ऐसे बहुत सारे कस्टमर रहने वाले हैं, हमारे पब्लिशर भी बहुत सारे रहने वाले हैं। फिर इन लोगों का पूरा हिसाब किताब इसे याद तो नहीं रख सकते, तो फिर इसे इसके लिए क्या ऑप्शन है सर? हम इसे याद नहीं रख सकते, लेकिन कुछ तो तरीका होगा, जो तरीका हम यूज़ करके ये जो पूरा रिकॉर्ड है इसे सिस्टमेटिक वे में हम रिकॉर्ड कर सकते हैं। तो ये जो है ये ज़रूरत थी, इसलिए फिर हमने क्या किया बच्चों, स्टार्ट किया बुक कीपिंग करना, या हम Accounting कहेंगे इसे अभी फ़िलहाल के लिए। इसमें थोड़ा सा डिफरेंस है, लेकिन फ़िलहाल के लिए हम इसे Accounting कहेंगे, राइट। डिफरेंस क्या है वो आगे आपको मैं डिटेल में पढ़ाऊंगा, लेकिन आपको ये इंपॉर्टेंट है समझना कि हमने Accounting स्टार्ट क्यों की, क्योंकि इतने सारे लोगों का रिकॉर्ड याद रखना बहुत ही डिफिकल्ट है। अब business छोटा हो या business बड़ा हो, हर टाइप के business में सबके लिमिट अनलिमिटेड ट्रांजैक्शन होते हैं और वो अनलिमिटेड ट्रांजैक्शन को याद रखना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। उसलिए हमने क्या किया, उसे प्रॉपर वे में लिखना स्टार्ट किया और उसके बाद लिखना स्टार्ट किया मतलब उसकी बुक कीपिंग स्टार्ट कर दी। क्योंकि हमारा जो ब्रेन है हर चीज़ तो याद नहीं रख सकता, लेकिन अगर हमने लिख कर रखा तो हमें उसका बेनिफिट ज़रूर होगा और हमें वो पता रहेगा कि किससे कितना हमें मनी लेना है, कैश लेना है और किसको कितना देना है, राइट। तो बच्चों यही थी मेन नीड जिसके लिए हमने Accounting स्टार्ट की। Therefore it is advisable to record all the financial transaction. ये जो कंसेप्ट है Financial Transaction मैंने आपको लास्ट लेक्चर में पढ़ाया था बच्चों, right. That take place as and when they take place, hence the need for Accounting arise. इसी वजह से Accounting की ज़रूरत हमें पड़ने लगी और हमने Accounting करना स्टार्ट कर दिया। और Financial Transaction is a transaction which involves money. अब आपको अगर नहीं पता है तो आपके लिए मैंने यहाँ पर दिया है, आप समझ लो कि Financial Transaction किसे कहेंगे बच्चों। Financial Transaction जिसमें क्या इन्वॉल्व है, जिसमें इन्वॉल्व है मनी, मनी भाई इन्वॉल्व है, राइट। तो जिसमें मनी भाई इन्वॉल्व है उस ट्रांजैक्शन को हम क्या कहेंगे बच्चों, Financial Transaction. और ये भी एक बात आपको याद रखनी है, the financial transaction are recorded in what is called books of account. जिस बुक्स में या जिस जगह पर हम ये जो Financial Transaction रिकॉर्ड कर रहे हैं उसको हम या उस बुक्स को हम क्या कहेंगे, बुक्स ऑफ अकाउंट। ये भी आपको याद रखना है। तो ये जो है ये सारा का सारा इंट्रोडक्शन था बुक कीपिंग का। होप सो आपको समझ में आया होगा। कुछ भी अगर प्रॉब्लम है बच्चों तो कमेंट करना, और अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। लेक्चर नंबर 3 में हम कौन सा टॉपिक चालू करेंगे, जो आपको मैंने बताया कि book keeping, Accounting and accountancy में का डिफरेंस क्या है, ये भी हम समझेंगे। तो बच्चों आज के लिए इतना ही। Have a good day, thank you.